नमस्कार, मेरा नाम है पुनीत गुप्ता और इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताना चाहूँगा Automatic Pouch Packing Machine के बारे में, ताकि आपके कुछ कंफ्यूजन क्लियर हो सके और आप अपनी प्रोडक्ट के लिए एक सही Automatic Pouch Packing Machine का चयन कर सकें। Automatic Pouch Packing Machine दो पार्ट में आती है, एक होता है पाउच फिलिंग सिस्टम और एक होता है pouch sealing system. Filling system depend करता है कि आपको क्या प्रोडक्ट भरना है, पाउडर भरना है, ग्रैनुअल भरना है, लिक्विड भरना है, पेस्ट भरना है, या फिर कुछ रेगुलर शेप के प्रोडक्ट्स हो गए जैसे चिप्स, नमकीन, स्नैक फूड, इस तरह के आइटम हो गए। पाउच सीलिंग सिस्टम डिपेंड करता है कि किस तरह का पाउच फॉर्मेशन आपको चाहिए, three side चाहिए, four side, centre seal, quad seal, zipper, इस तरह के पाउच, जैसा आप पाउच चयन करते हैं उस तरह का आपको पाउच Sealing Machine लेना पड़ता है। Automatic Pouch Packing Machine के बारे में ज़्यादा बताने से पहले आपको दो तीन बातों के बारे में मैं बताना चाहूँगा जो कि आप हर अगर किसी भी Pouch Packing Machine के वेंडर से डिस्कस करते हैं तो आपको सुनने को मिलेगा, जैसे pneumatic, servo motor, PLC, collar type, chute type. तो इन इन कॉन्सेप्ट्स के बारे में आपको बताना चाहूँगा ताकि आप किसी भी वेंडर से अगर बात करें तो आपको पता हो कि आप क्या चीज़ वो कम्युनिकेट करना चाह रहा है और आपके लिए कौन सा प्रोडक्ट आपके लिए सही रहेगा। हर मशीन में कोई मोटर लगती है, मोटर किसी भी चीज़ को गोल गोल घुमाती है। अगर किसी चीज़ को बहुत प्रिसाइसली अपने घूम गोल घुमाना है, नंबर ऑफ रोटेशन सेट करना है या पॉइंट टू पॉइंट एक्यूरेट चाहिए तो उसके लिए सर्वो मोटर काम में आती है। Pouch Packing Machine में सर्वो मोटर का एप्लीकेशन होता है, जैसे आपको पाउच खींचना है फ्रॉम एक लेन से दूसरी लेन तक, तो उसके लिए सर्वो मोटर काम में आती है। सर्वो मोटर के बाद आता है एक pneumatic सिलेंडर। अगर किसी चीज़ को गोल की बजाय अगर आपको सीधा चलाना है तो वो pneumatic सिलेंडर्स के थ्रू आप चला सकते हैं। pneumatic सिलेंडर चलाने के लिए आपको एक कंप्रेसर लेना पड़ता है और कंप्रेसर एयर को कंप्रेस्ड फॉर्म में कर देता है। कंप्रेस्ड फॉर्म में जैसे ही एयर सिलेंडर के अंदर जाती है तो सिलेंडर आगे पीछे मूव करता है। अगर किसी मशीन में बहुत तरह के सिलेंडर्स, मोटर्स, सर्वो मोटर ये लग जाती है तो आपको उसको कितने टाइम बाद चलाना है, कितनी काउंटिंग बाद चलाना है, तो ये प्रोग्राम सेट करने के लिए आपको एक पीएलसी मशीन में लगाना पड़ता है और पीएलसी के साथ में एक लगानी पड़ती है टच स्क्रीन। टच स्क्रीन से आप अपना सारा इसमें टाइम सेट करते हैं कि इतने टाइम बाद या इतने काउंटिंग बाद आपको ये एप्लीकेशन करनी है। फॉर एग्जांपल आपको पाउच पैक कर रहे हैं, दस दस पाउच की आपको लड़ी चाहिए, तो आप उसमें काउंटिंग सेट कर देंगे कि दस पाउच बाद में ऑटोमेटिकली पाउच की लड़ी कट जाए। इस तरह का एप्लीकेशन आप पीएलसी के थ्रू ईजिली कर सकते हैं। अब वापस से आते हैं अपने फिलिंग सिस्टम की तरफ। फिलिंग सिस्टम में सबसे पहले डिस्कस करते हैं लिक्विड फिलिंग सिस्टम। लिक्विड में जो मेजॉरिटी जो यूजेज होता है या तो पंप बेस्ड सिस्टम्स होते हैं फिलिंग के, या फिर पिस्टन बेस्ड सिस्टम होता है। पिस्टन में होता है मटेरियल सक होगा और इंजेक्ट हो जाएगा आगे की तरफ। अब इसको ड्राइव करने के लिए या तो आप मोटर लगा सकते हैं या फिर आप इसको न्यूमेटिकली भी ऑपरेट कर सकते हैं। लिक्विड में जनरली मटेरियल सक होता है नीचे की तरफ से। अगर अपन पेस्ट फिलर की बात करें तो सिस्टम सिमिलर सा होता है, लेकिन इसमें लग जाता है हॉपर ऊपर की तरफ ताकि पिस्टन को ऑटोमेटिकली ग्रेविटी से फ्लो मिल सके।
लिक्विड की बात बात करते हैं ग्रैनुलर प्रोडक्ट्स की। ग्रैनुलर में सबसे ज़्यादा कॉमन सिस्टम होता है cup filling system. Cup filling मतलब एक थाल रहता है, उसमें कप्स रहते हैं इस तरीके से। ये कप एक तरफ से मटेरियल को लेते हैं और दूसरी तरफ पाउच में ये मटेरियल को ड्रॉप कर देते हैं। ऐसे रोटरी घूमते घूमते यहाँ पे मटेरियल को सक्शन, यहाँ पे मटेरियल लिया और यहाँ पे मटेरियल ड्रॉप कर दिया। इसमें आप ग्रैनुलर के अलावा फ्री फ्लो अगर आपके पाउडर्स हैं 100-200 ग्राम तक लास्ट, तो पाउडर्स भी इस तरीके के कप फिलिंग सिस्टम में आप चला सकते हैं। अगर पाउडर के लिए आपको परफेक्ट सिस्टम चाहिए तो वो है एक auger filling system. Auger filling system इस तरीके से होता है, इसमें ऊपर मोटर लगी रहती है और नीचे एक स्क्रू रहता है। ये स्क्रू रोटेशन करके मटेरियल को आगे पुश करता है। अगर जैसे फॉर एग्जांपल ये 10 रोटेशन में 100 ग्राम मटेरियल डाल रहा है, आपको 105 रोटेशन करना है तो इसका आप थोड़ा सा रोटेशन बढ़ा देंगे। अब इसमें जो ऊपर मोटर लगी हुई है वो ऑन ऑफ होती है, लेकिन इतना प्रिसाइसली नहीं होती। अगर बिल्कुल आपको परफेक्ट उसका रोटेशन चाहिए कि मेरे को 10.2 रोटेशन ही चाहिए उसके, तो उसके लिए इसमें ऊपर लगती है सर्वो मोटर। थोड़ी सी एक्सपेंसिव होती है, लेकिन बहुत ही auger फिलिंग सिस्टम में बहुत ही परफेक्ट रहता है उसका सिस्टम। उसके बाद आते हैं अपन वेइंग फिलिंग सिस्टम में ग्रैनुलर प्रोडक्ट्स के लिए, जिसमें आता है लीनियर वेइंग सिस्टम और होता है combination weighing system. Linear weighing system में जैसे एक हेड का आता है, दो हेड का आता है, तीन हेड का आता है, चार हेड का आता है। एक हेड में आपके चार पाउच से लेके आठ फिलिंग तक की स्पीड आती है। ये लीनियर वेइंग फिलिंग सिस्टम में आप देखेंगे ऊपर से मटेरियल से फ्लो हो रहा है, नीचे एक कांटा लगा हुआ है वेइंग स्केल टाइप का, इसमें मटेरियल जाता रहता है। जैसे अगर आपको एक किलो करना है तो 900 ग्राम तेज भरेगा, लास्ट का 90 ग्राम धीरे भरेगा और लास्ट का जो 10 ग्राम है वो थोड़ा थोड़ा और धीरे भरेगा ताकि एक वेइंग एक्यूरेसी अपन अचीव कर सकें। लेकिन अगर आपका प्रोडक्ट थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, पास्ता टाइप का या फिर कोई नमकीन का मिक्सचर है, मोटी नमकीन है, तो ये कई बार दो तीन पीसेज एक्स्ट्रा गिर जाते हैं, तो उसमें वज़न का एक्यूरेसी नहीं आता है। तो चिप्स हो गए, इस तरह के आइटम के लिए बना है multi head combination weighing filling system. Multi head में 10 हेड का, 14 हेड का वेयर्स जो होते हैं वो काफ़ी, ये दो मॉडल्स काफ़ी पॉपुलर रहते हैं। इसमें अलग अलग जैसे डायग्राम आप देखेंगे, इसमें 10 हेड में हर पैन पे अलग अलग वज़न है। अब जैसे अगर आपको 100 ग्राम करना है तो कहीं पे 23 है, कहीं पे 27 है, कहीं पे 50 ग्राम है, कहीं 40 है, कहीं 30 है, कहीं 28 है। तो इस तरीके से ये 3 या 4 या 5 का टोटल कर देता है और उसको जैसे इस फिगर में देखेंगे आप, इसने टोटल करके 100 ग्राम करके और इसने डंप कर दिया मटेरियल। ये बहुत ही हाई स्पीड पे ये प्रोसीजर कंटिन्यूसली चलता रहता है। इससे आपको वेट की एक्यूरेसी बहुत परफेक्ट मिलती है, डिपेंड नहीं करता आपके प्रोडक्ट अनइवन शेप का है या ग्रैनुलर फॉर्म का है। तो अगर फिलिंग सिस्टम में देखा जाए तो combination weighing filling system for granular products और uneven shape product is the best and most recommended one. थोड़ा महंगा ज़रूर आता है, लेकिन अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है नंबर ऑफ पाउचेस की डेली पैक करने की, तो आपका इसका बहुत ही जल्दी आप इसका पैसा वसूल कर पाएंगे। अब अपने पार्ट वन के बारे में डिस्कस किया, पार्ट टू के बाद बारे में डिस्कस करते हैं पाउच सीलिंग सिस्टम। ये डिपेंड करता है आपका किस तरीके का पाउच है, थ्री साइड है, फोर साइड है, centre seal है। तो मशीन बेसिकली दो कैटेगराइजेशन अपन कर सकते हैं। एक होता है फॉर्म फिल सील मशीन, जिसमें आपका रोल मिलता है, रोल से आपका पाउच फॉर्मेशन होता है, और दूसरा होता है जिपर, स्टैंडी, इस तरीके के पाउचेस जो कि पहले से बने बनाए आते हैं, इसको उठा के और ऑटोमेटिकली खोल के माल भर के पैक किया जाता है। Pick fill and seal machine थोड़ी महंगी आती है, इसलिए बहुत ही कम चलती है मार्केट में, लोग उसको मैनुअली ही ज़्यादा भर लेते हैं और सील कर लेते हैं। अगर अपन बात करें जनरली जो कॉमन एप्लीकेशंस होते हैं automatic pouch packing machine में, उसमें three side seal और centre seal, ये पाउचेस सबसे ज़्यादा चलते हैं। Three side seal चलता है स्मॉल पाउचेस में, जैसे हो गए सुपारी के, माउथ फ्रेशनर के, इस तरह के छोटे पाउचेस हो गए। सबसे ज़्यादा कॉमन चलता है centre seal का पाउच, जैसे आपके नमकीन, चाय, मसाले, इस तरह के प्रोडक्ट्स में आप देखेंगे तो centre seal का पाउच सबसे ज़्यादा उपयोग में लिया जाता है। अब अगर अपन बात करें centre seal पाउच की या फॉर्म फिल सील मशीन की, फॉर्म फिल सील मशीन में तीन पार्ट मेजर इंपॉर्टेंट रहते हैं। एक होता है रोल से वो पाउच के जब बनाती है तो वो उसको नीचे कैसे खींचती है, centre seal कैसे करती है, और टॉप एंड बॉटम जो सीलर रहता है, एक ही सीलर से टॉप एंड बॉटम की सीलिंग होती है, वो कैसे ऑपरेट कर रहा है। अगर अपना मैकेनिकल मॉडल देखें जो सबसे इकोनॉमिकल रहता है, तो उसमें इस तरीके से वो ऑपरेट करता है। हालांकि मशीन दो तरीके से चलती है इसमें, एक होता है शूट टाइप सिस्टम और एक होता है collar type system. Chute type system थोड़ा सस्ता होता है, एक शीट को फोल्ड कर दिया जाता है, रोल उस पर फ्लो करता है, एक रोलर रहता है इस तरीके का, वो पाउच को नीचे भी खींच रहा है और चिपका भी रहा है। साथ ही साथ एक सीलर्स हैं इस तरीके के, ये गोल गोल घूम रहे हैं और ये थैली को चिपका रहे हैं। जब ये गोल घुमा के थैली को चिप चिपकाते हैं तो उसमें इतनी स्ट्रेंथ नहीं आ पाती है। स्ट्रेंथ देने के लिए ये वाला जो कंपोनेंट है उसको अगर अपन न्यूमेटिकली चलाएं तो उससे उसमें स्ट्रेंथ आ जाती है सीलिंग की, इस तरीके से। अगर आपको centre seal में भी स्ट्रेंथ देनी है तो शूट वाला सिस्टम में आप इस रोलर्स की जगह एक pneumatic सिलेंडर लगा सकते हैं, जिससे थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो जाता है मशीन, लेकिन इससे आपका पाउच का फिनिशिंग बहुत परफेक्ट आता है। इसके शूट टाइप मशीन में स्पीड थोड़ी सी कम आती है। अगर अपने को हाई स्पीड, अगर हाई एंड अगर अपन मशीनें देखें तो वो होती है collar type मशीन्स। इसमें रोल पीछे लगता है, इस तरीके से रोल आगे आता है। पुलिंग करने के लिए अलग से रोलर्स लगे रहते हैं। centre seal भी न्यूमेटिकली होती है और आपका टॉप एंड बॉटम सील भी इसमें न्यूमेटिकली हो रही है।
तो आपको इसमें स्पीड भी बहुत अच्छी मिलती है और पाउच में सीलिंग की स्ट्रेंथ बहुत अच्छी मिलती है। तो जैसे अगर आपको नमकीन के पाउचेस करने हैं जिसमें आपको एयर चाहिए तो इस तरह के मॉडल में आपको परफेक्ट सीलिंग मिलेगी। शूट टाइप जो मॉडल था उसमें आप बहुत छोटे तरह के पाउचेस चला सकते हैं। collar type पे आप पाँच किलो, दस किलो, पचास किलो तक का भी अगर आपको पाउच चलाना है तो वो इसी तरह के collar type सिस्टम में बनेगा। तो अब आपने समझा फिलिंग सिस्टम और सीलिंग सिस्टम, और इस कॉम्बिनेशन से बनती है एक automatic pouch packing machine. तो अब ये आप जो मॉडल देख रहे हैं ये है cup filling system with mechanical bagger. ये वाला सिस्टम है auger filler with collar type bagger, और इसी collar type bagger पे आपने लगा दिया cup filling system, और इसी cup filler सिस्टम में आपने लगा दिया ये बैगर चेंज करके आपने थोड़ा सा एडवांस बैगर लगा दिया जो कि सर्वो मोटर से चल रहा है, टच स्क्रीन पीएलसी बेस्ड हो गया इस तरीके से। तो पाउच फिलिंग और सीलिंग सिस्टम के कॉम्बिनेशन से बनी है मशीन। अब इसमें मटेरियल कैसे डालना है हॉपर में, उसके लिए आप स्क्रू Conveyor ले सकते हैं। पाउडर अगर आपके पास है तो, अगर आपके पास में ग्रैनुलर प्रोडक्ट्स है या स्नैक फूड्स इस तरह का आइटम है तो bucket elevator परफेक्ट सोल्यूशन है ऊपर हॉपर में मटेरियल फीड करने के लिए। पाउच पैक होके निकला तो उसके आगे के लिए एक आउटफीड Conveyor बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। बिसाइड्स दिस सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें एक Coding Machine जो आप चूज़ करते हैं मैन्युफैक्चरिंग डेट, एक्सपायरी डेट लगाने के लिए। सो Coding मशीन्स में बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिसको समझाने के लिए एक हमने अलग से वीडियो बना रखा है, हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं वो वीडियो भी। और इस तरह के इन्फॉर्मेशन और अपडेट के लिए please like and subscribe our channel ताकि थोड़ा सा अपडेटेड आप रह सकें। Thank you. This is Puneet Gupta from Fitpack signing off. Thank you.